नमस्कार, SILK TV देख रहे हैं आप, मैं हूं आपके साथ सत्यम। आइए करते हैं खबरों की शुरुआत। सबसे पहले नजर डालते हैं आज की हेडलाइंस पर। bhagalpur में लगातार बढ़ती ही जा रही है कोरोना संक्रमितों की संख्या। 81 नए पॉजिटिव मरीज मिलने के बाद आंकड़ा पहुंचा 1000 के पार। कोरोना काल को देखते हुए प्रतीकात्मक रूप से मनाया गया टीएमबीयू का 61वां स्थापना दिवस। हल्की बारिश में शहर का ड्रेनेज सिस्टम हुआ ध्वस्त। भोलानाथ पुल के नीचे जल जमाव से राहगीरों को हुई परेशानी। और लॉकडाउन के चौथे दिन शहरी क्षेत्रों में चला सघन वाहन चेकिंग अभियान। मास्क नहीं पहनने वालों से वसूला गया जुर्माना। अब समाचार विस्तार से। जिले में कोरोना संक्रमण का दायरा लगातार बढ़ता ही जा रहा है। तेजी से बढ़ रही कोरोना संक्रमितों की संख्या जिलेवासियों के लिए चिंता का विषय बन गई है। bhagalpur में कोरोना संक्रमित मरीजों का आंकड़ा 1000 के पार जा चुका है और पिछले कुछ दिनों से अचानक कोरोना संक्रमितों का तेजी से चढ़ता ग्राफ कोरोना के विकराल संक्रमण का सबूत दे रहा है। कोरोना की चपेट में bhagalpur जिलाधिकारी प्रणब कुमार एवं उनकी पत्नी भी आ गई हैं। आम हो या खास, सभी लोगों को कोरोना अपनी जद में लेने लगा है। वहीं शनिवार की रात डीएम प्रणब कुमार बेहतर इलाज के लिए पटना रवाना हो गए। बता दें कि रविवार को bhagalpur जिले में 81 नए कोरोना संक्रमित मरीज मिलने की पुष्टि हुई है, जबकि Banka में 4 और पटना में सर्वाधिक 177 नए कोरोना संक्रमित मरीज मिले हैं। साथ ही यदि पूरे राज्य की बात करें तो रविवार को बिहार में 1266 नए कोरोना संक्रमित मरीज मिले। bhagalpur में अब तक 10 कोरोना संक्रमितों की मौत हो चुकी है और 550 से अधिक मरीज स्वस्थ होकर अपने घर भी लौट चुके हैं। पर प्रतिदिन कोरोना संक्रमितों का टूटता रिकॉर्ड जिले के लिए परेशानी का सबब बनता जा रहा है। तिलका मांझी bhagalpur विश्वविद्यालय के 61वें स्थापना दिवस पर विश्वविद्यालय परिसर स्थित अमर शहीद तिलका मांझी की स्टैच्यू के समक्ष कार्यक्रम का आयोजन किया गया। कार्यक्रम की शुरुआत दीप जलाकर एवं शहीद तिलका मांझी की प्रतिमा पर माल्यार्पण कर की गई। इस दौरान डीएसडब्ल्यू प्रोफेसर राम प्रवेश सिंह ने कुलपति द्वारा व्हाट्सएप पर भेजा गया संदेश पढ़कर सभी को सुनाया। संदेश के माध्यम से कुलपति प्रोफेसर अजय कुमार सिंह ने बताया कि विश्वविद्यालय की स्थापना 1960 ईस्वी में हुई थी। उस वक्त विश्वविद्यालय का नाम bhagalpur विश्वविद्यालय था, जिसके बाद सन 1991 में विश्वविद्यालय का नाम बदलकर क्षेत्र के अमर शहीद तिलका मांझी के नाम पर रख दिया गया, जो तमाम विद्यार्थी, शिक्षक एवं bhagalpur वासियों के लिए गर्व की बात है। साथ ही उन्होंने बताया कि हर वर्ष की तरह इस वर्ष भी स्थापना दिवस की भव्य तैयारी की गई थी, लेकिन कोरोना वायरस के संकट को देखते हुए कार्यक्रम को प्रतीकात्मक रूप से आयोजित किया गया।
कार्यक्रम में धन्यवाद ज्ञापन विश्वविद्यालय अभियंता हुसैन ने किया। बता दें कि संपूर्ण कार्यक्रम का आयोजन कोविड-19 के नियमों का पालन करते हुए विश्वविद्यालय थाना पुलिस की निगरानी में किया गया। मौके पर संतोष कुमार, संजय झा सहित कई विश्वविद्यालय कर्मी मौजूद थे। स्मार्ट सिटी bhagalpur कागजी तौर पर स्मार्ट तो काफी पहले बन चुका है, लेकिन जमीनी हकीकत इतनी धरातल में है कि कोरोना काल के दौरान भी लोग अपनी एवं अपने परिवार की जान की परवाह किए बिना ही नालों की पानी से होकर गुजरने को विवश हैं। मानसून की बारिश आते ही bhagalpur नगर निगम ड्रेनेज सिस्टम पूरी तरह से फेल हो जाता है। हल्की बारिश में ही स्मार्ट सिटी bhagalpur नरक में तब्दील हो जाता है। दक्षिणी क्षेत्र के लोगों को बारिश सुहानी नहीं बल्कि परेशानी लगती है, क्योंकि हल्की बारिश में ही भोलानाथ पुल एक बदबूदार वाटर पार्क का रूप ले लेता है। बता दें कि भोलानाथ पुल को राजनीतिक मुद्दा बनाकर काफी वर्षों से चुनाव लड़ा जा रहा है, पर ना तो नगर निगम को जनता की परेशानी से मतलब है और ना ही किसी अन्य जनप्रतिनिधि को। बारिश शुरू होते ही भोलानाथ पुल नाले के पानी से लबालब हो जाता है, जिस कारण लोगों को कोरोना संक्रमण के खतरे में विवश होकर नाले में उतरना पड़ता है। दुख की बात तो यह है कि भोलानाथ पुल सिर्फ वोट की राजनीति का शिकार बनकर रह जाता है और जनता की लाख कोशिश के बाद भी विकास के नाम पर सिर्फ जनता को बरगलाया जाता है। कोरोना वायरस के बढ़ते संक्रमण को देखते हुए शहर में लॉकडाउन लगाया गया है। इसके बावजूद लोग ना तो सरकारी गाइडलाइंस का पालन कर रहे हैं और ना ही मास्क का उपयोग करना उचित समझ रहे हैं। रविवार को bhagalpur स्टेशन चौक पर कोतवाली थाना की पुलिस ने सघन वाहन तलाशी अभियान चलाया। इस दौरान दोपहिया एवं चारपहिया वाहनों के कागजातों की जांच की गई, साथ ही मास्क नहीं पहनने वाले लोगों से जुर्माना भी वसूला गया। वाहन चेकिंग के दौरान पुलिस ने सभी लोगों को अनिवार्य रूप से मास्क पहनने की हिदायत दी। साथ ही बेवजह घरों से बाहर मटर गश्ती करने निकले लोगों की जमकर क्लास लगाई। वहीं एसआई रीता कुमारी ने बताया कि कोरोना के खतरे को देखते हुए वाहन की कागजातों के साथ मास्क की भी चेकिंग की जा रही है। वक्त हो चला है एक छोटे से ब्रेक का, मिलते हैं ब्रेक के बाद।
मन की उदासी, नस, सिर दर्द, हिस्टीरिया, पागलपन, मिर्गी, अनिंद्रा, सेक्स रोग एवं नशा जैसे पुरानी शराब, गांजा, भांग, ड्रग्स एवं किसी भी प्रकार के पुराने नशे के इलाज हेतु संपर्क करें bhagalpur स्थित आनंद क्लिनिक, जो consultant neuropsychiatrist, sexologist, de addiction therapist के मशहूर डॉक्टर ऋषि आनंद की देखरेख में किया जाता है। अत्याधुनिक सुविधाओं से लैस इस अस्पताल में EEG, ECT एवं MBT के साथ साथ मरीजों के भर्ती हेतु 24 घंटे AC, non AC, general एवं स्पेशल वार्ड की सुविधाएं उपलब्ध है। आनंद क्लिनिक, लाजपत पार्क, घंटाघर के उत्तर, मोक्षदा स्कूल के समीप, Mashakchak, Bhagalpur, Bihar. Lifeline CT scan and digital X-ray, doctor Shashikar MD radio diagnosis द्वारा संचालित Lifeline CT scan and digital X-ray में अत्याधुनिक तकनीक से सभी प्रकार के रेडियो डायग्नोसिस की सुविधा पिछले 8 साल से उपलब्ध है। bhagalpur का पहला digital 1.5 tesla whole body MRI scan, multi slice whole body CT scan, अत्याधुनिक अल्ट्रासाउंड मशीन से 2D, 3D, 4D colour Doppler, ultrasound guided पानी निकालना अथवा प्रेगनेंसी का लेवल 1 या लेवल 2 की जांच की सुविधा। डिजिटल एक्सरे से सामान्य एक्सरे के साथ साथ IVP, RGU, HSG की जांच। डिजिटल डेंटल एक्सरे से पूरे जबड़े का OPG। अत्याधुनिक पैथोलॉजी की व्यवस्था, खून, पेशाब आदि जांच के लिए बाहर जाने की ज़रूरत नहीं। हवादार प्रतीक्षालय एवं शुद्ध पेयजल की व्यवस्था। कोरोना संक्रमण के प्रति सचेत व सुरक्षित व्यवस्था। Lifeline CT scan and digital X-ray का रिपोर्ट सभी बड़े अस्पतालों व डॉक्टरों द्वारा मान्य है। Lifeline CT scan and digital X-ray.
Break के बाद फिर से आपका स्वागत है। बढ़ते हैं अगली खबर की ओर। पुलिस प्रशासन की लाख कोशिश के बावजूद अपराधियों के हौसले पस्त नहीं हो रहे हैं। शहर में लॉकडाउन के बावजूद चोर चोरी की घटनाओं को आसानी से अंजाम दे रहे हैं। ताजा मामला सबौर का है, जहां NH 80 हरिजन टोला के समीप एक दुकान का ताला तोड़कर चोरों ने 28,000 रुपए नगद एवं 15,000 रुपए के सामान पर हाथ साफ कर लिया। मामले को लेकर दुकान के मालिक अमरेंद्र कुमार ने बताया कि शनिवार की रात वह अपने दुकान में ताला लगाकर अपने घर चला गया था। वहीं जब रविवार की सुबह दुकान खोलने आया तो शटर का ताला टूटा देख उसके होश उड़ गए। छानबीन करने पर पता चला कि शनिवार की रात चोरों ने दुकान का दोनों ताला तोड़कर नगद और सामान पर हाथ साफ कर लिया।
मामले को लेकर अमरेंद्र ने सबौर थाना में लिखित आवेदन देकर आरोपी पर कार्रवाई की मांग की है। bhagalpur पुलिस प्रशासन की लाख कोशिश के बावजूद शहरी क्षेत्र में जगह जगह जाम की समस्या लोगों को सताते रहती है। खासकर bhagalpur दुमका मुख्य मार्ग पर लगने वाला महाजाम पुलिस प्रशासन के लिए सिरदर्द बनी रहती है। इसके अलावा अकबरनगर सड़क, विक्रमशिला सेतु, bhagalpur kahalgaon मुख्य मार्ग पर भी जाम का सिलसिला कायम रहता है। जाम की समस्या से निजात के लिए ट्रैफिक डीएसपी आरके झा के निर्देश पर naugachiya जाह्नवी चौक तथा jagdishpur sanhola मोड़ पर नो एंट्री का समय 8 बजे सुबह से 4 बजे शाम तक निर्धारित किया गया है। साथ ही jagdishpur से आने वाली वाहनों का परिचालन 0 माइल विक्रमशिला सेतु होते हुए रात्रि 10 बजे से प्रातः 4 बजे तक होगा। हालांकि जाम की समस्या के लिए लोग पुलिस प्रशासन को ही कोसते हैं और पुलिसकर्मियों की लापरवाही के कारण जगह जगह जाम लगने की बात कहते हैं। jagdishpur थाना के निवर्तमान थाना प्रभारी संजय कुमार सत्यार्थी की विदाई समारोह का आयोजन रविवार को थाना परिसर में किया गया। इस दौरान स्थानीय जनप्रतिनिधि एवं युवाओं ने संजय कुमार सत्यार्थी के कार्यकाल की तारीफ करते हुए कहा कि jagdishpur की जनता हमेशा उनके द्वारा किए गए कार्य को याद रखेगी। साथ ही मौजूद लोगों ने बुके देकर निवर्तमान थाना प्रभारी को सम्मानित किया। विदाई समारोह के दौरान थाना के नए प्रभारी ब्रजेश कुमार का माला पहनाकर स्वागत किया गया। मौके पर स्थानीय जनप्रतिनिधि एवं पुलिस मित्र के कई सदस्य मौजूद थे। पर्यावरण को स्वच्छ, सुंदर एवं सुरक्षित रखने के उद्देश्य से sultanganj प्रखंड के अब्जूगंज पंचायत स्थित पुरानी दुर्गा मंदिर प्रांगण में जीविका समूह के द्वारा जीविका दीदी जया भारती के नेतृत्व में जीविका सदस्यों के बीच 250 वृक्ष का वितरण किया गया। इस दौरान सभी से वृक्ष लगाने एवं पर्यावरण को स्वच्छ रखने की अपील भी की गई। मौके पर पूजा कुमारी, रानी कुमारी, सविता देवी, राखी देवी समेत कई जीविका दीदी मौजूद थी। bhagalpur नाथनगर प्रखंड क्षेत्र के रामपुर खुर्द पंचायत स्थित महादलित टोला में नूरपुर मुखिया प्रतिनिधि सह जदयू नेता पप्पू मंडल के द्वारा रविवार को मिनी जलापूर्ति प्याऊ का उद्घाटन फीता काटकर एवं नारियल फोड़कर किया गया। बता दें कि महादलित टोला में लगभग 200 परिवार रहते हैं और स्वच्छ पानी के लिए सिर्फ एक ही चापाकल पर निर्भर हैं, जिस कारण स्थानीय लोगों को सही ढंग से पानी की आपूर्ति नहीं हो पाती है। जदयू नेता पप्पू मंडल ने कहा कि पानी की आपूर्ति के लिए इलाके में 2 चापानल थे, जिनमें एक काफी दिनों से खराब है, उसकी मरम्मत नहीं की जा रही है। साथ ही उन्होंने कहा कि लॉकडाउन होने की वजह से लोग कहीं और से पानी नहीं ला सकते हैं। लोगों की परेशानी को देखते हुए जदयू नेता ने गांव में जल की सुविधा मुहैया कराने का वादा किया था, जिसके बाद रविवार को मिनी पियाओ का उद्घाटन किया गया। मौके पर गुड्डू यादव, अजय यादव, संजय तांती, प्रेम सागर सहित कई जदयू कार्यकर्ता मौजूद थे।
रामपुर खुर्द पंचायत है। यहाँ वैश्विक महामारी के समय में पूर्ण लॉकडाउन हुआ था, इसमें लंबा लॉकडाउन था। उस समय सूखा राशन वितरण के लिए हम यहाँ आए थे। कि यहाँ एक घटना हो गई थी, वृद्ध महिला मर गई थी भूख के कारण, तो पता चला था तो हम इस गांव में आए थे। आए तो सूखा राशन वितरण करने के वक्त हमको पता चला ग्रामीणों का काफ़ी बदहाली थी उस समय, बहुत महादलित टोला है ये, और काफ़ी बहुत ज़्यादा दिक्कत था उस समय। इस परिस्थिति में बहुत सारे परिवार ऐसे थे कि घर में एक भी अन्न नहीं था, खाने को मोहताज थे। तो आने के बाद हमको पता चला, जब सब वितरण किए तो ग्रामीणों के द्वारा कहा गया कि एक चापाकल का मांग किया गया कि यहाँ एक चापाकल भी नहीं था, जो था वह खराब पड़ा था। पानी ये लोग रेलवे लाइन के उस पार टपके लाते थे, तभी इनका घर का चूल्हा जलता था। उस परिस्थिति में हमको कहा तो मैंने इनसे वादा किया था कि नहीं, आपको एक समरसेबुल बोरिंग का व्यवस्था कर देंगे, टैंकी युक्त कर देंगे, जिसमें तमाम ग्रामीणों को कोई कठिनाई नहीं होगा। और लगभग घर यहाँ 100 घर है और बहुत सा ज़्यादा दिक्कत था पानी का। तो मैंने जो वादा किया उसके बाद ही हम काम लगवा दिए। आज काम पूर्ण हो गया, जिसका उद्घाटन हमने आके आज कर दिया संपन्न।
दिख रही है
ये जो है ना पप्पू मंडल जुनूर पंचायत के मुखिया हैं, वो उनके द्वारा ही बोरिंग का निर्माण किया गया है। हम लोग को पानी का बहुत प्रॉब्लम था, पानी बहुत दिक्कत से हम लोग को मिल पा रहा था, पर जो भी चापाकल था वो खराब था।
अच्छा।
नहीं, बहुत ही आज सात निश्चय योजना जो सरकार चला रही है उस पर जहाँ यहाँ बोरिंग होना था, बल्कि यहाँ नहीं बल्कि रामपुर में हो गया दूसरे जगह।
जिले में कोरोना संक्रमितों का ग्राफ तेजी से बढ़ता जा रहा है। जिले में प्रतिदिन बढ़ रही कोरोना संक्रमितों की संख्या अब 1000 के करीब पहुंच चुकी है। कोरोना के विकराल रूप को देखते हुए रविवार को इसके रोकथाम के लिए नगर निगम एवं बिहार अग्निशमन विभाग की टीम के द्वारा शहर के विभिन्न चौक चौराहों को सैनिटाइज किया गया। इस दौरान शहरी क्षेत्र सहित बाजार में मुख्य स्थानों पर सैनिटाइजेशन कराया गया ताकि कोरोना के चैन को तोड़ा जा सके एवं इसके संक्रमण पर अंकुश लगाया जा सके। और अंत में चलते चलते एक नजर डालते हैं आज की हेडलाइंस पर। bhagalpur में लगातार बढ़ती ही जा रही है कोरोना संक्रमितों की संख्या। 81 नए पॉजिटिव मरीज मिलने के बाद आंकड़ा पहुंचा 1000 के पार। कोरोना काल को देखते हुए प्रतीकात्मक रूप से मनाया गया टीएमबीयू का 61वां स्थापना दिवस। हल्की बारिश में शहर का ड्रेनेज सिस्टम हुआ ध्वस्त, भोलानाथ पुल के नीचे जल जमाव से राहगीरों को हुई परेशानी। और लॉकडाउन के चौथे दिन शहरी क्षेत्रों में चला सघन वाहन चेकिंग अभियान, मास्क नहीं पहनने वालों से वसूला गया जुर्माना। फिलहाल इस बुलेटिन में इतना ही। नमस्कार।